एवरीवन exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे हम मुख्य सेविका डीवी शेड्यूल के विषय में, साथ ही बात करेंगे कि इसकी फाइनल कट ऑफ क्या हो सकती है और जो नॉर्मलाइजेशन किया गया मैक्सिमम कितने नंबर का नॉर्मलाइजेशन हुआ है। सबसे पहले मैं बता दूँ कि जो लोग इंतज़ार कर रहे हैं अपने डेवी शेड्यूल को लेकर, आपको पता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का शेड्यूल आपका जल्दी जारी किया जाएगा, लेकिन जब भी होगा वो 10 दिसंबर के बाद ही होगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि आपने देखा होगा कल यूपी ट्रिपल एस सी की साइट पर एक नोटिस आई हुई है, वो है साक्षात्कार को लेकर, वो दूसरी भर्ती के लिए डिप्लोमा स्तर की है। तो उनकी जो के साक्षात्कार होने हैं और डॉक्यूमेंट का सत्यापन होना है वो सात दिसंबर तक चलेगा। सात दिसंबर तक वहाँ पर ये काम है और ये काम आपके जो है पिकअप भवन में ही मतलब होता है, यूपी ट्रिपल एस सी आयोग में ही होता है। तो इसके बीच में तो नहीं होगा। हाँ, इसके बीच में आपका शेड्यूल ज़रूर जारी हो जाएगा और जब भी आपकी डीवी शुरू होगी तो दस के बाद ही होगी, यानी दस दिसंबर के बाद होगी। ये तो आपको समझ में आ गया होगा। और रही बात डॉक्यूमेंट की कि आपको क्या ले जाना है क्या नहीं ले जाना, आपको हर जगह से पता चल चुका होगा, सब कुछ आप नॉलेज रखते भी हैं, मैंने भी आपको बताया, तो उसके बारे में यहाँ चर्चा नहीं करेंगे, न ही आपको जो भी कट ऑफ आई है उसके बारे में। सबसे बड़ा मुद्दा तो है आपके नॉर्मलाइजेशन का। जो आपका ये नॉर्मलाइजेशन है यही सबके दर्द की वजह भी है, है ना। ऐसा होना भी स्वाभाविक है क्योंकि इस तरीके से नॉर्मलाइजेशन किया है। अब आप देखेंगे, सबसे बड़ी बात बता दूं कि नॉर्मलाइजेशन हुआ कैसे ये किसी को नहीं पता है। जैसा कि आप सब सुनते होंगे, देखा भी होगा, सब आपको बता भी रहे हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी आयोग का अपना फार्मूला है, उसमें उन्होंने जैसा भी किया हो उस तरीके से निकाला है। लेकिन मैंने जितना तक देखा है अभ्यर्थियों को, जितने लोगों से मैं देखी हूँ, आपके कमेंट भी कई जगह पर भी मैंने देखे, सर्च किए, तो मुझे यही समझ में आया है कि ऐसा कोई फिक्स नहीं समझ में आ रहा है कि फर्स्ट शिफ्ट के नंबर सभी के आ, मतलब कम हुए हैं, क्योंकि अभी देखने में ये भी आया है कि कोई फर्स्ट शिफ्ट का है 58, उसका नहीं हुआ, लेकिन उसी फर्स्ट शिफ्ट में 58 है किसी का, उसका हुआ है। कोई है 55 है फर्स्ट शिफ्ट में, उसका नहीं हुआ, लेकिन 55 है सेकेंड शिफ्ट में, उनका हुआ है। तो इतना तो समझ में आ रहा है कि क्या हो सकता है। अब मैं जो आपको बताने जा रही हूँ कि आखिर किस तरीके से कितना जो है नॉर्मलाइजेशन किया गया है, कितने नंबरों का, वो भी आप लोगों के जो कमेंट मैंने देखे उसके बिहाफ पे ही बता सकते हैं, क्योंकि एक दो कैंडिडेट का पता होने के बाद कोई जो है निर्णय लेना वो सही नहीं होता है। तो मुझे जहाँ तक समझ में आ रहा है सबको देखने के बाद कि जो आप लोग देख रहे होंगे अंतर बहुत है। कोई जो है पचपन नंबर है सेकेंड शिफ्ट का भी कोई है तो उसका नहीं हुआ है, ऐसा मत सोचिए कि सबका हो गया है। ये ज़रूर है कि सेकेंड बड़ा नंबर तो सेकेंड शिफ्ट का है, ये तो तय है, लेकिन ये भी मुझे लग रहा है कि फर्स्ट शिफ्ट के नंबर सबके नहीं कटे हैं। और ये तो पता नहीं किसके कटे हैं किसके नहीं, क्योंकि ये तो शो नहीं हो रहा है। सबके अपने अनुमान है, ये मेरे हैं जो मैंने देखे हैं वो मैं आपको शेयर कर रही हूँ। अगर आपको सही लगता है तो अच्छी बात है।
तो देखेंगे बहुत सारे लोग सेकेंड शिफ्ट के भी हैं जो कि बावन नंबर उनका एग्जैक्ट रहा होगा, लेकिन बावन दशमलव कुछ आपकी कट ऑफ गई है, ठीक है। तो उनका हुआ है, क्यों? क्योंकि उनको नंबर मिला है। लेकिन वहीं पर सेकेंड शिफ्ट के भी कुछ कैंडिडेट हैं जिनका फिफ्टी सेवन भी है, उनका नहीं हुआ है। मैंने तो कुछ ऐसे भी देखे हैं, आप लोगों ने ही दिखाए हैं, साठ नंबर पर नहीं हुआ है, ठीक है। तो यही फार्मूला तो समझ नहीं आ रहा है कि आखिर हुआ कैसे। ये चीज़ समझाने के लिए आयोग को सबसे अच्छा होता है स्कोर कार्ड जारी करना, ठीक है। स्कोर कार्ड आ जाता तो कोई बात ही ना होती। जैसे अभी आप पुलिस वालों का देख रहे होंगे, उन्होंने तो खैर कह दिया है कि जब आपका फाइनल होगा तो हम स्कोर कार्ड जारी करेंगे फिर, लेकिन इस भर्ती के लिए तो अभी ऐसी कोई प्रक्रिया सामने नहीं आई है। अब बात करते हैं कि नंबर अगर मैक्सिमम नॉर्मलाइज हुए हैं, यानी कटे हैं तो कितने कटे हैं। देखो जिनके बढ़े हैं, जैसे मान लीजिए किसी का पचपन नंबर था, ठीक है, सेकेंड शिफ्ट की बात करें, उनका सिलेक्शन अगर हुआ है, इनको नंबर मिले हैं तो भी घटे तो है नहीं, घटे हैं केवल सब फर्स्ट शिफ्ट के। तो सबसे ज़्यादा दिक्कत है फर्स्ट शिफ्ट में कि कितने नंबर कम हुए होंगे। तो देखिए एग्जैक्ट नहीं पता है, लेकिन कम से कम दो और मैक्सिमम से मैक्सिमम, जैसे सब लोग कह रहे हैं ना बहुत ज़्यादा, हमको जहाँ तक समझ में आया है कि पाँच से छः नंबर की कटौती हुई है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर किसी का नंबर कटा है तो वो यही है, इससे ज़्यादा नहीं हुआ है। क्योंकि मैंने देखा है कि फर्स्ट शिफ्ट में जो है फिफ्टी नाइन तक की भी लोगों का नहीं हुआ है। फिफ्टी नाइन मार्क्स बहुत हैं अपने आप में, ठीक है। और एक बात और बता दूं, जैसे कि जब आपका डीवी रिजल्ट नहीं आया था तो सब लोग ये बता रहे थे आपको कि पचपन पचास प्लस तक के डीवी कॉल हो जाएगी, सबको बुलाया जाएगा, बावन को बुलाया जाएगा। लेकिन अब यहाँ बात है फिफ्टी नाइन है, नहीं हुआ। ये कैसे नॉर्मलाइज कर दिए हैं कि यहाँ पर नहीं हुआ, क्योंकि इनके नंबर काट लिए गए होंगे, ठीक है, इसी वजह से इनका नहीं हुआ है। जो उनको ये शिकायतें हैं ना कि जैसे इतना है तो नहीं हो रहा है, वो यही रीज़न है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि जिन लोगों के नंबर कटे हैं तो आप समझ लीजिएगा कि मैक्सिमम पाँच से छः नंबर मैक्सिमम बता रहे हैं। तो अब हम बात करें फाइनल कट ऑफ में कितना अंतर आएगा, अगर बात करें तो जो भी कट ऑफ जनरल की, जैसे जनरल की मैं मेरे अकॉर्डिंग जनरल की कट ऑफ साठ पर रहेगी तो ओबीसी की यहीं पे फिफ्टी एट रहेगी, फिफ्टी एट या फिफ्टी नाइन हो सकती है। और यहीं से एक दो नंबर कम करेंगे एससी की कट ऑफ हो जाएगी आपकी, जैसे फिफ्टी सेवन फिफ्टी सिक्स हो जाएगी एससी की कट ऑफ, इसी के नीचे नीचे ऐसे ही रहेगी, लेकिन मैक्सिमम साठ पर जाके रुकेगी जनरल कट ऑफ। बात करें यहाँ पर कि आ, कैसे आपको पता चलेगा, जैसे आपने अपना आंसर की चेक किया होगा, मान लो एक एग्जांपल देती हूँ, अगर किसी कैंडिडेट के मान लीजिए सिक्सटी फोर नंबर रहे होंगे, ठीक है, अब आप इसमें से कम से कम मत अपना नंबर घटाइए, ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम इसमें से पाँच नंबर कम कर देंगे तो अगर हम इसमें से पाँच नंबर भी कम करेंगे लगभग फिफ्टी नाइन तक पहुँच रहा होगा, एक अंदाज़ा बता रही हूँ। अगर इतना है, अगर आप जनरल के हैं तो आपके लिए तो थोड़ा सा तो दिक्कत वाली बात है, ओबीसी के हैं तो भी है, हाँ एससी के होंगे अगर इतना नंबर रहा होगा तो आप सेफ हो सकते हैं। मतलब मेरा कहने का ये है कि जो आपके फर्स्ट शिफ्ट के लिए मैं बता रही हूँ, उनके नंबर कम हुए होंगे तो वो इस हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हैं।
बाकी आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि किस तरीके से नॉर्मलाइजेशन हुआ। और रही बात एग्जैक्ट बताने की तो ये कोई नहीं बता सकता है कि कैसे हुआ। सबका अपने अनुमान है, जितना सबको देखने के बाद सबके नंबर या जैसे भी लग रहे हैं वैसे सभी लोग अपने स्तर से बता रहे हैं। लेकिन ये बहुत दुख की बात है कि बहुत सारे अभ्यर्थियों का नहीं हुआ है। और वाकई में बहुत दुख होता है जब ऐसा हो जाता है, क्योंकि इस चीज़ को अच्छे से समझ सकती हूँ कि जब ऐसा आए, दिक्कत तो इस बात की है कि जो हुआ सो हुआ, आपको बताया भी ना जाए। जैसे कि आपका हम एग्ज़ाम लेते हैं सौ नंबर का और मैं आपने अपने हिसाब से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया, आपके पचास साठ नंबर थे, आपको मैंने फ़ेल कर दिया। लेकिन ये मैं बताऊँ भी ना कि कितने नंबर थे आपको फ़ेल किया, रीज़न ना पता चले तो सबसे ज़्यादा दुख इसी बात का होता है। तो खैर, जो प्रक्रिया है वो तो हो ही रही है, उसमें कर भी नहीं शायद कुछ सकते हैं अभी कोई। तो फ़िलहाल आप लोग निराश ना हो, आपके लिए और भी कुछ बेहतर ही होगा। बाकी अपनी नई परीक्षाओं की तैयारी में लगे रहिए, नए भर्ती विज्ञापन आएँगे आपके लिए भी अच्छे। और इलाहाबाद हाई कोर्ट के भी अभी आर ओ आर ओ की वैकेंसी आने वाली उसकी तैयारी करिए। Allahabad high court group C के जिनकी वैकेंसी अभी हो चुकी है पूरी, उसके एग्ज़ाम दिसंबर में नहीं होने की संभावना मुझे लग रही है। तो अच्छे से तैयारी करिए, उसमें पॉसिबिलिटी ज़्यादा बनेगी, ठीक है? तो इसी प्रकार से है सब कुछ। और यूपी ट्रिपल एस में ही जो जूनियर असिस्टेंट की पाँच हज़ार से ज़्यादा भर्ती है, जिसका मेंस का एग्ज़ाम अभी बाकी है, उसमें भी काफ़ी कैंडिडेट होंगी जो कि शामिल होंगी, क्योंकि उसकी भी कट ऑफ़ बहुत कम ही गई थी, पंद्रह लगभग गई थी कट ऑफ़, ठीक है? पंद्रह दशमलव दो दो। इसी में कट ऑफ़ आई थी तो लगभग बहुत सारे लोग इसमें शामिल हो रहे हैं तो अच्छे से इसकी भी तैयारी आप कर सकते हैं। बाकी कुछ दिन तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है जब इतने दिनों से इंतज़ार करो और ऐसी चीज़ें मिले, और गलती खुद की ना हो तो तो ज़्यादा होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्द फिर मिलेंगे। अगर आपकी इस परीक्षा से संबंधित कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोशिश करूँगी कि आपको सारे रिप्लाई दे दिए जाए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद।